Mission Shikshan Samvad, दैनिक नैतिक प्रभात, दिनांक 31 अगस्त वर्ष 2024, दिन शनिवार। बाल कहानी, बच्चों का अधिकार। तो आइए सुनते हैं आज की बाल कहानी, बच्चों का अधिकार। बरसात के दिन थे, सभी बच्चे हँसी खुशी से विद्यालय जा रहे थे, लेकिन नन्ही सी नयनतारा उन सभी बच्चों को केवल देख रही थी। वह चाह कर भी स्कूल नहीं जा पा रही थी। इसका कारण था अपने छोटे भाई बहनों तथा घर की देखभाल करना। जब भी कोई शिक्षक उसके घर आता और उसके स्कूल न आने का कारण पूछता तो वह स्वयं बताती कि मेरी माँ खेत पर काम करने गई है और मैं घर और छोटे भाई बहन की देखभाल कर रही हूँ। एक बार की बात है, जब शिक्षक उसके घर गए तो उनकी मुलाकात नयनतारा की माँ से हुई। उसकी माँ ने रोते हुए बताया कि यद्यपि मेरा पति काम पर प्रतिदिन जाता है, लेकिन शराब की बुरी आदत के कारण घर और बच्चों की देखभाल बिल्कुल नहीं करता है। शिक्षकों ने उसकी माँ को ढांढस बंधाया और अभिभावक मीटिंग में इस बार नयनतारा के पिताजी को भेजने के लिए कहा। मीटिंग के दिन उसके पिताजी स्कूल आए। उन्हें समझाया गया कि शिक्षा, स्वास्थ्य और भोजन सभी बच्चों का अधिकार है, उससे उन्हें वंचित नहीं किया जा सकता है। उसके बाद का दृश्य बदला बदला सा है। वह बच्ची भी अब अन्य बच्चों के साथ प्रतिदिन स्कूल आती है। उसका परिवार भी अन्य परिवारों की तरह हँसी खुशी रहने लगा है। संस्कार संदेश, अच्छी शिक्षा, अच्छी सेहत तथा अच्छा भोजन बच्चों का अधिकार है, उससे उन्हें वंचित न करें। आज की बाल कहानी की लेखिका हैं सरिता तिवारी, सहायक अध्यापिका, कंपोजिट विद्यालय कंदैला, मसौदा, अयोध्या। कहानी वाचक नीलम भदौरिया, कंपोजिट विद्यालय पहरवापुर, विकासखंड मलवा, जनपद फतेहपुर, उत्तर प्रदेश। संकलन टीम Mission Shikshan Samvad, नैतिक प्रभात। तो बच्चों, आज की बाल कहानी आपको कैसी लगी? और हाँ, आज की बाल कहानी से आपने क्या सीखा, और ये कहानी अपने माता-पिता को जरूर सुनाइएगा। वीडियो को सुनने के बाद लाइक करना मत भूलिएगा। कल फिर मिलेंगे एक नई कहानी के साथ। कहानी सुनने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।